Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो अभी जो इतनी सारी गर्मी पड़ रही है ना, मन तो करता है कि कुछ ना कुछ ठंडा बना कर के या मंगा कर के पीते ही जाए, लेकिन डेली डेली मार्केट चलाना ही भी इम्पॉसिबल है। तो क्यों ना घर के सामानों से ही आराम से ईजी तरीके से बना कर के स्टॉक करके रखें ताकि बड़े बच्चे सभी इसका आनंद ले सके। तो चलिए मैं बनाना शुरू करती हूँ। यहाँ पर एक लीटर दूध को लेकर के अच्छे से उबाल लेना है और इसके बाद यहाँ पर ले लेंगे एक कप जितना दूध। दूध को उबलने देंगे। ये नॉर्मल टेम्परेचर पर दूध को रख दिए हैं, गर्म नहीं है, एकदम नॉर्मल टेम्परेचर का, ठंडा भी ज़्यादा नहीं है। और इसमें हम डाल देते हैं तीन चम्मच कस्टर्ड पाउडर, वेनीला फ्लेवर का है ये। और भी फ्लेवर मिलता है लेकिन मुझे वेनीला फ्लेवर ज़्यादा ही अच्छा लगता है। आप लोग के ऊपर है, और भी दूसरा फ्लेवर पीना चाहते हैं, लेकर के बनाना चाहते हो तो यूज कर सकते हैं। तो देखिए इसे अच्छे से आराम से धीरे धीरे करके इसे मिक्स कर लेना है। ये जो मेवाड़ की रेसिपी है ना, बहुत ही टेस्टी लगता है पीने में। अब मार्केट का झंझट को हटाइए और घर पर बना के आराम से पीजिए। तो यहाँ पर डालने के लिए कुछ इंग्रेडिएंट है। तो देखिए यहाँ पर चेरी और से गड़ी और काजू को हल्का कूच लिए थे। दूध में भी अच्छे तरह से उबाल आ गया है और अच्छे से पक भी गया है मेरा दूध। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं धीरे धीरे करके कस्टर्ड को और इसे आराम से मिलाते रहना है। तो देखिए मेरा ये एक लीटर दूध में तीन चम्मच कस्टर्ड काफ़ी अच्छा इसमें थिकनेस लाता है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना ही बहुत ज़्यादा पतला, इसलिए मैं यहाँ पर तीन चम्मच ही यूज की हूँ। अगर आपको एक लीटर दूध में बनाना होगा तो तीन चम्मच ही यूज कीजिएगा। तो धीरे धीरे करते हुए सारे कस्टर्ड जो मैंने मिक्स करके रखे थे डाल दिए। तो देखिए कितना अच्छा से इसमें थिकनेस आ गया है, अभी बहुत ही गर्म है। और जो बच गया था इसे भी डाल करके अच्छे से अब मिक्स कर लेना है। तो देखते रहिए, आराम आराम से इसे मिक्स कर ले, इसे चलाते ही रहे, हाथ को ना रुके, नहीं तो नीचे जा कर के बैठ जाता है और काफ़ी ज़्यादा वो थिक थिक हो जाता है। तो इसलिए देखिए ये मेरा पक गया है और इसमें अब हम डाल देते हैं चीनी। तो एक लीटर दूध में हम यहाँ पर डाल रहे पूरा बड़े साइज़ के कप लेकर के एक कप चीनी को। चीनी का क्वांटिटी इतना अच्छा है जैसे कि मार्केट में आइसक्रीम या कोई ड्रिंक पीते हैं मीठा वाला, तो ना ज़्यादा मीठा ना कम मीठा, बस उतना मीठा एक कप चीनी में हो जाएगा, जितना मीठा काफ़ी है। तो देखिए ये मेरा पक गया अच्छे से और अब मैं इसे ले आती हूँ रूम टेम्परेचर पर। तो इसे गरम गरम में और कुछ काम नहीं करना, इसे पहले रूम टेम्परेचर पर ले आएँ और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे जो रखे थे गड़ी, सूखी गड़ी को जो मैंने क्रश करके रखी थी, वो सारे गड़ी को इसमें हम डाल देते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। इसके बाद हम जो बची हुई काजू जो कुट कुट के रखे थे वो काजू को डाल करके भी इसमें मिक्स कर देते हैं। और अब बच गया मेरा टूटी फ्रूटी।
इसके बाद वो टूटी फ्रूटी को भी डाल देते हैं। अगर आपके पास काजू या गड़ी नहीं डालना चाहते हैं तो सिंपली भी बना सकते हैं। नॉर्मली तरीक़ा से बस कस्टर्ड को मिक्स कीजिए और डालिए और बनाइए। तो देखिए बन के रेडी हो गया अच्छे तरह से। बस इसको फ्रिज में रखिए और सर्व कीजिए सभी को। देखिए कितना अच्छा थिकनेस भी आ गया है, देखने में भी काफ़ी लाजवाब लग रहा है। अब मैं आप लोग को एक सर्व करके भी दिखाती हूँ। तो दो गिलास ले लेना है और आराम आराम से इस गिलास में दोनों में भर देना है। तो देखिए भर गया ये मेरा गिलास। अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें टूटी फ्रूटी को। टूटी फ्रूटी डाल देते हैं इसमें हम। और इसमें बच गया थोड़ी सी सूखी गड़ी सूखी गड़ी डाल देना है। तो ये देखिए बन के मेरा रेडी हो गया ये मेवाड़। आप इज़िली बना सकते हैं घर पर भी, घर के सामानों से। तो बताइए कैसा बना है। अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.
पैसा कैसे दू देते।